दोस्तों, जैसा कि आप सब लोगों ने मेरी पिछली वीडियो में देखा था, मैंने आपको ASHTANG YOG के बारे में बताने की कोशिश की थी। आई होप कि आप लोगों ने वीडियो देखा होगा और ASHTANG YOG के बारे में आप सबको थोड़ी बहुत जानकारी तो मिल गई होगी। आज मैं ASHTANG YOG को ही आगे कंटिन्यू करूंगा और वीडियो के साथ आप लोग बने रहिए। अगर आप लोगों ने मेरा पिछले वीडियो नहीं देखा है तो आप उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, जैसे कि आप सब लोग जानते ही हैं, हम जिस जनरेशन में रहते हैं उस जनरेशन में हमारा फिट रहना बहुत ज़रूरी है। आज मैं बात करूंगा आयुर्वेद योग के स्वास्थ्य के बारे में, किस प्रकार से आप लोग अपना आहार विहार को ठीक कर, संतुलित कर रोग मुक्त रह सकते हैं, सुखमय जीवन आप लोग अपना जी सकते हैं। मैं कौशल खंतवाल आज बात करूंगा ASHTANG YOG का पहला अंग यम के बारे में। तो आज हम यम के ऊपर बात करेंगे, यम क्या होता है। So let's start the video.
दोस्तों, जिस प्रकार शारीरिक रोगों में चिकित्सा करने से पहले शरीर का शुद्धिकरण आयुर्वेद की पंचकर्मा से किया जाता है, उसी प्रकार योग में चित्तवृत्ति निरोध के प्रयास से पहले शारीरिक एवं मानसिक शुद्धिकरण किया जाता है, या फिर आप बोल सकते हैं आवश्यक है। इन्हीं यम एवं नियमों के अभ्यास से मन यानी चित्त का शुद्धिकरण किया जाता है। यम, दोस्तों यम ASHTANG YOG का पहला अंग है जो कि इस प्रकार है। यहाँ पर एक श्लोक के ज़रिए मैं आपको बताऊंगा। तो श्लोक है अहिंसा सत्य अस्तेय ब्रह्मचर्य परिग्रह यमा, अर्थात अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य एवं अपरिग्रह से ये पांच यम है।
तो यहाँ पर यम का जो पहला नियम है अहिंसा, यानी मन वचन कर्म से किसी भी प्राणी को दुख ना देना अहिंसा कहलाता है। इसके अभ्यास करने से आपसी प्रेम की भावना का विकास होता है, जो चित्त यानी मन को शुद्ध करता है। अब यहाँ पर एक श्लोक के ज़रिए आपको समझाऊंगा। श्लोक है मनसा वाचा कर्मणा सर्वभूत से सर्वदा अक्लेश जननन प्रकोति मही सात्वेन योग्य भा, अर्थात सदा सर्वदा शरीर वाणी कर्म से किसी भी प्राणी को कष्ट ना देना अहिंसा कहलाता है। उसके योग मार्ग में चलने वाले व्यक्ति को अहिंसा व्रत रूप में लेना होता है। चलते हैं यम का दूसरा नियम सत्य पर। जैसे आंखों से देखा, कानों से सुना या अनुमान लगा के बुद्धि से निर्णय किया, वैसे ही मन में धारणा कर लिया वाणी से कहकर तथा उसी के अनुसार कार्य किया, अर्थात मन वचन एवं कर्म से समान रहने का नाम सत्य है। अब यहाँ पर मैं एक और श्लोक आपको सुनाना चाहूँगा।
सत्यं ब्रूयात् प्रियं ब्रूयात् मा ब्रूयात् सत्यं प्रियं प्रियं च न नृत्यं ब्रूयात् एष धर्मः सनातनः।
अर्थात सत्य बोलो परंतु अच्छे लगने वाले, मतलब प्रिय लगने वाले शब्दों से बोलो। तुम्हारे कहे वचन अच्छे लगे इसके लिए असत्य भाषण मत करो। यही हमारे सनातनम यानी प्रारंभ से चला आ रहा धर्म कर्तव्य है। मन, वचन एवं कर्म से सत्य कर आचरण करने वाला का प्रभाव अपार होता है। महर्षि पतंजलि ने योग दर्शन में कहा था,
सत्य प्रतिष्ठायां क्रियाफलाश्रयत्वम,
यानी सत्य पर दृढ़ स्थिति होने पर ही व्यक्ति की वाणी को कहा जाता है, वह अवश्य फूलभूत होता है। सत्य के अभ्यास करने वाला व्यक्ति को फल स्वयं प्राप्त हो जाता है।
दोस्तों, अब चलते हैं हमारे यम के तीसरे अंग अस्तेय पर। श्लोक कुछ इस प्रकार है। मनसा वाचा कर्मणा पर दुर्येषु निस्पृहा अस्तेय यमिति संप्रोक्ताम ऋषिभिस्तिवा दशिभिः यज्ञवल्कयम सा। अर्थात मन, वचन एवं कर्म से दूसरों की चीज़ों की इच्छा ना करना अस्तेय कहलाता है। दूसरों की किसी भी प्रकार की वस्तु को लेने की इच्छा ना रखना, उस पर ध्यान भी ना देना, मन में कोई विचार ना लाना एवं दृष्टि ना रखना अस्तेय कहलाता है। जिसको मेहनत से ना कमाया गया हो उसको लेने का स्वप्न मन में भी विचार ना करना अस्तेय कहलाता है। चोरी ना करना अस्तेय है। अब यहाँ पर एक और श्लोक, अस्तेय प्रतिष्ठायाम सर्वरत्नों प्रस्थानाम, अर्थात अस्तेय चोरी की त्याग में स्थिर हुए व्यक्ति को सर्वरत्नों की प्राप्ति होती है। अर्थात उस व्यक्ति को आवश्यकता अनुसार ईश्वर कृपा से सब वस्तुओं की प्राप्ति हो जाती है, उसकी आवश्यकताएं कभी रुकती नहीं हैं।
दोस्तों, अब चलते हैं हमारे यम का चौथा अंग ब्रह्मचर्य के ऊपर। ब्रह्मचर्य से जैसे कि आप लोग समझ ही गए होंगे, ब्रह्मचर्य मतलब ब्रह्मा प्लस चर्या, जिसका सामान्य अर्थ है ब्रह्मा से रमण करना। चूँकि आत्मसत्य परमात्मा का एक अर्थ है, अतः सामान्य आत्मसत्य से रमण करना ही ब्रह्मचर्य कहलाता है। शारीरिक दृष्टि से ब्रह्मचर्य को तप भी कहा जा सकता है, क्योंकि तप यानी तपस्या का अर्थ मल यानी गंदगी का निशासन करना होता है और ब्रह्मचर्य अर्थात इंद्रियों स्वयं है, यानी ब्रह्मचर्य नामक तप से आत्मिक, भौतिक तथा आध्यात्मिक उन्नति होती है।
योगी ही ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हैं, यानी आध्यात्मिक उन्नति करते हैं। यहाँ पर महर्षि पतंजलि के अनुसार ब्रह्मचर्य प्रतिष्ठायम वीर लभा, यानी ब्रह्मचर्य की प्रतिष्ठा होने पर वीर लाभ होता है। ब्रह्मचर्य तपस्या देव मृत्यु मा प्रधानता, अर्थात ब्रह्मचर्य की महान शक्ति द्वारा देवों ने मृत्यु को नष्ट कर दिया, यानी मृत्यु पर विजय प्राप्त कर दी थी। इसमें सिद्ध होता है कि ब्रह्मचर्य में वह अद्भुत शक्ति है कि वह व्यक्ति मृत्यु को अपने इच्छा के अधीन कर सकता है। दोस्तों, अब चलते हैं हमारे यम के आखिरी अंग अपरिग्रह के बारे में। इसका मतलब है अपने स्वार्थ के लिए ममता पूर्वक धन, संपत्ति एवं भोग सामग्री का संचय करना परिग्रह है। इसी के अभाव का नाम अपरिग्रह पड़ा है। अपरिग्रह अर्थात आवश्यकतानुसार ही भौतिक के साधनों का संचय व उपयोग करना ही अपरिग्रह कहलाता है। श्लोक इंद्रियाणां प्रसंगेन दोषमिच्छति यस्य संयम संयमः तु तान्येव ततः सिद्धि नियच्छति। अर्थात इंद्रियों के विषय में आसक्त होने से व्यक्ति निसंदेह दोषी बनता है, परंतु इंद्रियों को वश में रखने से विषयों के भागों में वह पूर्ण विरुक्त हो जाता है। ऐसे आचरण से अपरिग्रह की सिद्धि भी हो जाती है। यहाँ पर मैं एक और श्लोक के ज़रिए आपको समझाने की कोशिश करूँगा। श्लोक कुछ इस प्रकार है। अपरिग्रह ग्रस्तथेय जन्म कथात संबोधः, अर्थात अपरिग्रह में दृढ़ स्थिति होने पर हमारा जन्म किस प्रकार का है यह बोध हमें हो जाता है। अपरिग्रह सिद्ध हो जाने पर योगी को भूत, भविष्य एवं वर्तमान तीनों कालों में वह क्या था, क्या होगा और वर्तमान संबंधी जिज्ञासा उसकी शांत भी हो जाती है। दोस्तों, ये थे हमारे यम के पांच अंग जिन्हें पालन करने से योग दर्शन में उन कर्तव्यों की शिक्षा हो जाती है, जिसे पालन करने से मनुष्य अपना साधारण रूप में भी जीवन जी सकता है, शांतिपूर्वक खा सकता है और सो सकता है। ये पांच कर्तव्य या व्रत ऐसे हैं जो प्रत्येक सभी व्यक्तियों के लिए पालन करना आवश्यक है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और अष्टांग योग का पहला अंग यम के बारे में आपको पता चल ही गया होगा। तो मिलते हैं मेरी अगले वीडियो में, अष्टांग योग को ही आगे कंटिन्यू करेंगे।